हेलो दोस्तों स्वागत एक बार फिट्स आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है टेक ही नहीं और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपना टीवी देखना का एक्सपिरियंस या फिर कंप्यूटर या लेप्टॉप पर गेम कहलना एक्सपिरियंस पूरी तरह से कैसे चेंज कर सकते हैं तो यह सारी चीज़े मैं आपको बोल के नहीं बता सकता त तो सीधे चलते हैं वीडियो की तरह आप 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 सो दोस्तों मैंने यह ओडर किया था भी एमभी लाइट लेडी स्ट्रिप्स जो की एक विंडोज पीसी या फिर हम एंडुड टीवी के लिए पर काम ले सकते हैं इसके रिव्यूस में ने देखा है कि हम सिर्फ इसे विंडोज पीसी के उपर ही जो यह सपोर्ट करता है तो चली खोल के देखते हैं एक बार इसके डॉक्मेंट्स अगर्रा में आप मिल जाते हैं यहां पर में इसे खोलता हो पूरा ऐसा और इसके अंदर भी हमें एक सिंपल सा बोक्स मिल जाता है जो कि देखो ट्रांस्पोर्टेशन में जिसके भी क्या हालत हो गई है तो अचली यहाँ पर सबसे पहले में यह जो टेप लगी भी साटा देता हूँ और भी कुछ है इसके अंदर यहाँ पर हम देख लेते हैं तो अभी जो बोक्स हो पूरी तर से खाली हो चुका है तो इसे हम साइड में रख देंगे और अब हम किक यूनिट चेक करते हैं कि क्या-क्या है इसके अंदर तो दोस्तों यह रहा जैसे एंबिलाइट लेडी स्ट् किट पेकेज इंक्ल्यूड यहाँ पर दियावा है ड्रीम कलर लाइट बोक्स, USB केबल, LED स्ट्रिप, पावर एडप्टर बाकि इसके कुछ अंदर इंस्ट्रक्शन सगरा दिया वे है तो इसे आप में साइड में रख देता हूं यहाँ पर जो में जो चीज है इसकी की बोह अधर अंता प्रिंटर में लगता है और एक डेटा केबल लगने के लिए है पोर्ट यही जो है वो टीवी या अंदर से डेटा ट्रांफ़र करता है LED को कि उनको कैसे जो है वो कौन सी लाइट उनको जो निकालनी है इसको भी रख दते है साइड में यहाँ पर इसकी हमें य केबल मिल जाती है जिसके अंदर यह रहे यह कुछ पोर्ट जो की डेटा ट्रांसफर और इसको पावर सप्लाई के लिए काम में आएंगे दोस्तों यह जो केबल है वो करीब पाँच मिटर की केबल है यहाँ पर आप देख सकते है तो चली इसे भी में रखता हूं साइड में यहोगा पुरा खाली और यहाँ पर देखते हैं इन बोक्स के अंदर में क्या मलता है तो यह पावर एडप्टर है जो की करीब पाँच वोट का में आउटपुट देता है और इसके अंदर जो है यह भी एक पावर एडप्टर है तो दोस्तों यहाँ पर जो है वो दो पावर एडप्टर इसी लिए आए क्योंकि यह लेडी Olr ु सिट्रिप अपांच मिटर की है और पांच मिटर इस लिए एक अंदर अपको मेरे तीवी के अंदर या मेरे निया इसे कैसे काम कड़ी है कि तो चलते हैम मेरे साथे सेड़ अबयं है अंदर आपको यह इसे इसे बार आपको Corey, taraf wonder युस्बी केबल आ रही थी वह मैंने अपने laptop में लगा दी और जो केबल इन LED स्ट्रिप्स में सा रही थी वह एक केबल मैंने इसमें लगा दी और जो दो केबल्स power adapter की थी वह दोनो power adapter में जोड़ दिये तो अब मैं आपको बताता हूँ कि लेप्टोप में जो है और क्या सेटिंग्स करनी है तो चलते है मेरे लेप्टोप की तरफ तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने computer के अंदर browser खोलना है Google Chrome और वहाँ पर आपको एक website पर जाना है MB Box इसे आप Google search करेंगे और पहले ही result में आपको एक website नजर आ जाएगी तो यहाँ पर जो पहला option दिया वाए Download MB Box 2.1.7 इसका latest version ही आप download कर सकते हैं और इसे install कर सकते हैं और दूसरा अगर आप software download करना चाहे तो यह है LightPack Prismatic for Windows जिससा आप इस download के बटन पर क्लिक कर कर सकते हैं यहाँ पर आपको लाइट पेक TV Google search करना है और यह result आपके सामने आ जाएगा तो मैंने हाला कि दोनों एप को ट्राई किया है Windows में पर MB Box मुझे support नहीं किया तो मैंने Prismatic डाउनलोड किया था चुकि मैंने इसे पहले डाउनलोड कर रखा है तो मैं आपको इसे बता जिता हूं कि इसे कैसे आपको इंस्टोर करके settings वगरा करनी है यहाँ पर मैं यह next करता दोस्तों जैसे आप इसे connect करेंगे आपको यहाँ पर साथ से पहले यह option दिखाए देगा light page discovery no light page detected तो आपको बस इसे next करना है यहाँ पर आपको first option पर ही क्लिक कर लेना है पहले यहाँ पर दोस्तों आपको देखना है कि आपका कॉम सा COM है जिसमें COM port है जिसमें आपकी LED strips connected ह तो इसके लिए मैं आपको बता देता हूँ आपको बस आपके computer पर right click करके manage पर जाना है device manager पर जाना एक बात दोस्तों यहाँ पर आपको एक option अज़र आएगा जो कि होगा पोर्ट और पोर्ट के अंदर यह रहा दोस्तों यह इस भी Serial CH 340 जो कि आ रहा है कॉम 6 के अंदर तो हमें बस इसको close कर देना और यहाँ पर प्लीज सब्सक्राइब ठेकी नाइम और दोंट सगेट तो प्रिस बिल आइकन तो यह लेटेस्ट अब्डेट सब्सक्राइब अगर आप उसनके नंबर बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहां से बढ़ा सकते हैं तो फिलाल के लिए मैं ही रखता हूँ दोस्तों कि अकोर्डिंग मतलब यह है कि राइट से लेफ्ट तक में आपकी टूटल 25 LED जलेगी अगर आप उसनके नंबर बढ़ाना चाहते तो आप यहां से बढ़ा सकते हैं तो जैसा कि मेरी 5 मेटर की है तो मेरे उसमें काफी सारी LED होगी करीब 100 से ज्यादा LED होगी पर फिलाल में इसे 25 ही कर दूँगा यहां पर अगर आप इसका सीक्वेंस या इसका कुछ भी अगर आप इसका रोटेशन जैसा भी है अगर आप करना चाहे तो वैसा कर सकते हैं तो आलाग यह रोटेशन जो ठीक है जो कि एक से लिखे है राइट से होता है वे लेफ तक 25 जा रहा है तो इसे में फिनिश करूंगा और फिनिश करने अगे बार दोस्तों यहां पर जैसे कि अ डीसेबल बता रहा है तो मुझे इसको o turn on करना है और turn on कर ना केमरा में बताता हूं कि यह देखो यह यह यहां पर यह दक्रक्राइद को यह दोस्तों शो हो गया तो दोस्तों यह तो था हमारा PC का सेट अप इसके बाद में आपको अब बताता हूं तो यहाँ पर मैं अपनी टीवी अन्माउंट कर दी है और मैं आपको थोड़ा फास्ट फॉर्म में बता देता हूं कि आपको इस ट्रिप को जो है वो राइट से होते हुए मतलब पूरा एक-एक कोर्नर लेता हुए इसको पूरा स्कॉर में जो है वो फिक्स कर लेनी है और आ यहाँ पर जैसे मेरे वर्टिकल जो हो रही थी वो थार्टीफोर हो रही थी दोनों साइड में थार्टीफोर थार्टीफोर और होरिसोंटली जो है वो दोनों दोनों साइड ही 58 और 58 हो रही थी तो यहाँ पर मैं इनको फिक्स कर देता हूँ यहाँ पर मैं इनको फिक्स कर अब मैं आपको बताता हूँ, आपको TV के अंदर भी वही software इंस्ट्रॉल करना है, एपको Android MB Light Application, जो की Play Store पर आपको 240 रुपे में मिल जाएगी, यहाँ पर आपको Screen Capture Mode के अंदर जाना है, देखिए, यहाँ पर आगे LED Strip Connected, Screen Capture Mode, और नीचे आपको Settings के अंदर जाना है, अब यहाँ पर आपको, जो आपने पहले अकाउंट की थी, कि होरीजोंटल कितनी LED से, दोनों साइड वो आपको कर लेनी है, तो हमारी 58 LED हो रही थी, दोनों साइड, तो इसे मैं 58 कर लेता हूँ, देखें दोस्तों, नीचे LED जो हो लाइट अप होना शुरू हो गई है, और यहाँ पर वर्टिकल LED भी मैं जो हो सेट कर लेता हूँ, जो कि हो रही थी, 34, अब यहाँ पर नीचे है LED बोटम गेप, तो बोटम में हमारे कोई भी गेप नहीं है, तो हम इसे 0 कर लेंगे, क्योंकि हमने तो चारो ही तरफ सारी LED से चिपका दिया, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि, नंबर वन जो है, यह हमारा जो है, वो लेफ्ट कॉर्णर मारा है, तो हमने चुकि LED राइट कॉर्णर से चिपकाना शुरू की है, तो हम इसको फर्स्ट LED ओफसेट को चेंज करके, इससे इस साइड लेके आएंगे, और चुकि फिर वापस उपड जा रही थी, और यहाँ पर देख सकते हैं, दो नीचे आ रहा है, तो इसको हम LED स्टिप डाइरेक्शन को चेंज कर देंगे, बाकी सेटिंग्स आपको सेम वेसे ही रखनी है, केप्चर क्वालिटी को आप हाई एच पर रख सकते हैं, और वर्टिकल डेप्थ और होरिज़न्टल डेप्थ को भी आप अपने अकोर्डिंग जेवो सेट कर सकते हैं, तो यहाँ पर होगी सारी सेटिंग्स हम बेख करेंगे, और सेटिंग्स सारी सेव हो जाएगी, यहाँ पर जाकर भी आप जो भी LED का गामा और ब्राइटनेस, सेचुराइज़िशन वगेरा हैं वो चेंज कर सकते हैं, तो चलिए मैं आपको एक वीडियो प्ले करके बताता हूँ यूट्यूब पर कि ये कैसे काम करता है, तो दोस्तों ये हो गया हमारा यूट्यूब लोड और यहाँ पर ये एक वीडियो मैं आपको बताता हूँ, जहाँ पर चलिए ये वाला वीडियो बताता हूँ दोस्तों, ट्रांजियन्ट टू, देखिये दोस्तों, यहाँ पर मैंने अपने रूम की लाइट्स भी बंद कर दी है ताकि, अच्छे से नजर आ सके, यहाँ पर इस एफेक्ट को देखे दोस्तों, जैसे डिस्प्ले के अंदर बिजलिया चल रही है, वैसे ही पीछे हमारी टीवी के पीछे भी बिजलिया चल रही है, एफेक्ट बिलकुल साई से केप्चर हो रहा है, और नीची पर आप देख सकते हैं, ग्रास का कलर ग्रीन आ रहा है, एक दूसरा सेंपल वीडियो में आपको बता देता हूँ, तो दोस्तों, इस तरह के साब सेटिंग्स जो है, वो अपने टीवी में कर सकते हैं, वैसे डिस्क्रिप्शन में दिया होता है, इस प्रोड़र्ट के यह LED सपोर्ट नहीं करता है, पर इस सॉफ्ट्वर के ज़री हम इसको सपोर्ट करवा सकते हैं, तो दोस्तों, अगर आपको इस मेरा वीडियो अच्छा लगा, अगर आप भी चाहते हैं एसा ही कुछ एक्स्पिरियंस करना, अपने एक्स्पिरियंस को इंप्रूव करना, तो प्रोड़ेट की जो लिंक है, वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ वहाँ आते, जाके आप इसे ओर्डर कर सकते हैं, और आप भी अपने वीविंग और गेंविंग एक्स्पिरियंस को बिल्कुल मज़ेदार कर सकते हैं, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, थेंक्यू